नमस्कार दोस्तों, आज के डेट में हम देखते हैं कि अक्सर क्लाइमेट चेंज की बात होती रहती है, पोल्यूशन की बात होती रहती है, विंटर आने वाला है, दिल्ली में भी काफ़ी चर्चा होगी, पूरे देश में भी काफ़ी चर्चा होगी। लेकिन इसी बीच यहाँ पर Greenpeace के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि भारत जो है वो लार्जेस्ट sulphur dioxide का emitter है पूरे विश्व के अंदर। तो हम इस वीडियो में जानेंगे बेसिकली यहाँ पर क्या कहा गया है इस रिपोर्ट में। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि पिछले चार पांच साल में पहली बार ड्रॉप भी देखने को मिला है। तो ये क्या है पूरा रिपोर्ट, इसके बारे में जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ लाया आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हुआ क्या है यहाँ पर। तो एक रिपोर्ट जारी की गई है बाय Greenpeace India, ध्यान रखिएगा Greenpeace India की बात कर रहे हैं, और इसके साथ जो centre for research and energy and clean air है सी आर ई ए, इन दोनों के द्वारा मिलकर ये रिपोर्ट जारी किया गया है। और यहां पर बताया गया है कि for the first time in four years, पिछले चार साल में पहली बार भारत ने sulphur dioxide एमिशन में यहां पर डिक्लाइन देखा है। कितना? सिक्स परसेंट। दो हज़ार अठारह के मुकाबले अगर हम दो हज़ार उन्नीस में देखें तो छह परसेंट का रिडक्शन आया है। लेकिन स्टिल ये रिडक्शन आने के बावजूद भी भारत यहां पर टॉप स्पॉट पर बना हुआ है पूरे विश्व भर में पिछले पांच साल में लगातार, पिछले पांच साल में लगातार भारत नंबर वन स्थान में है यहां पर एमिशन के मामले में। अब ये जो रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो ये रिपोर्ट रैंक करता है विश्व के अलग-अलग देशों को यहां पर as per the emission of sulphur dioxide. तो ये sulphur dioxide बेसिकली काफी पॉइजनस एयर पोल्यूटेंट होता है, जिसकी वजह से जो हेल्थ की प्रॉब्लम्स हैं जैसे स्ट्रोक हो गया, हार्ट डिजीज हो गए, लंग कैंसर हो गया, प्रीमेच्योर डेथ हो गए, ये सारी चीजें हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पर आप ये रिपोर्ट देख सकते हो, सी आर ई ए और Greenpeace India के द्वारा ये जारी किया गया है। Ranking the world's sulphur dioxide hotspot 2019-20 का ये रिपोर्ट है। अगर मैं sulphur dioxide की स्पेसिफिकली बात करूं तो ये एक टॉक्सिक गैस है। किससे रिलीज होता है? ऑब्वियस सी बात है, जो हम एलिमेंट्स को बर्न करेंगे जैसे कि कोल हो गया, ऑयल रिसोर्सेज हो गए, इन सब के अंदर आपको सल्फर देखने को मिलेगा। तो ये जब हम बर्न करते हैं तो एक तरह से जो गैस के फॉर्म में निकलता है और गैस के अंदर जो sulphur dioxide पाया जाता है, यही है आपका एस ओ टू। यहां पर आप पूरे आ, ये जो आ, बार ग्राफ है इसमें देख सकते हो कि भारत नंबर वन स्थान पर है। ये देखिए भारत है, उसके बाद रशिया, उसके बाद चाइना और सऊदी अरब, बाकी जो टॉप 25 कंट्रीज हैं आप यहां पर देख सकते हो। स्पेसिफिकली हम भारत की बात करें तो पूरे विश्व भर में जितना भी sulphur dioxide का एमिशन होता है एंथ्रोपोजेनिक, देखिए ध्यान रखिएगा जो sulphur dioxide है वो कई कारणों से हो सकते हैं। एक है नेचुरल कॉज है जैसे कि वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, उसकी वजह से भी सल्फर होता है, निकलता है। लेकिन हम यहां पर ह्यूमन मेड जो एमिशन है sulphur dioxide का उसकी बात कर रहे हैं। तो जो ह्यूमन मेड एमिशन है उसमें भारत का हिस्सा जो पूरे ग्लोबल में अगर आप देखोगे तो 21% है, जो कि काफी हाई है। अगर हम इसको नंबर के टर्म्स में बात करें तो करीब 5953 किलो टन हर साल यहां पर रिलीज किया जाता है। और इसको अगर आप कंपेयर करके देखिए रशिया के साथ जो कि सेकेंड नंबर पर है, तो रशिया से ऑलमोस्ट हम डबल पर हैं। रशिया का एमिशन होता है करीब 3300 किलो टन पर ईयर और थर्ड नंबर पर आता है आपका चाइना जो कि रिलीज करता है 2156 पर एनम। और इसको अगर आप और डिटेल में देखना चाहते हो तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रिडक्शन सिर्फ भारत ने नहीं किया है, भारत ने 6% का रिडक्शन किया है। इसके अलावा रशिया ने 8% का रिडक्शन किया है पिछले साल के मुकाबले, चाइना ने 5%, उसके बाद सऊदी अरब का यहाँ पर जो एमिशन है वो बढ़ा है, मैक्सिको हो गया, इन सब के एमिशन आपको देखने को बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आप यहाँ पर डिटेल में चाहो तो देख सकते हो। इसके अलावा अगर हम बात करें कि भारत में क्या कारण है, भारत में आपको कौन कौन से हॉटस्पॉट्स देखने को मिलेंगे, किस जगह पर ज्यादा sulphur dioxide का एमिशन होता है, तो एक चीज याद रखना, जहां पर भी आपको थर्मल पावर स्टेशंस मिलेगा भारत के अंदर, वहां पर आप देखोगे कि sulphur dioxide का जो एमिशन है वो ज्यादा होता है। और स्पेसिफिकली जो कुछ क्लस्टर्स हैं हमारे देश के अंदर जहां पर पावर स्टेशन है, थर्मल पावर स्टेशन, जैसे कि सिंगरौली हो गया, नवेली हो गया, सिपट हो गया, मुंद्रा, कोरबा, ये सब जगह यहां पर जो एमिशन है sulphur dioxide का वो ज्यादा है, क्योंकि यहां पर आपको थर्मल पावर स्टेशन देखने को मिलेगा। और एक और चीज याद रखना कि दो तरह से आपको देखना है। देखो सिंगरौली, जब मैं थर्मल पावर स्टेशन की बात कर रहा हूं तो ये मैं यूपी की बात कर रहा हूं, उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं, लेकिन जो सिंगरौली जो कि कोयले का गढ़ है, जो कोयले की खाने हैं जहां पर निकाला जाता है, वो आता है आपका एमपी के अंदर, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंस ध्यान रखना। जो थर्मल पावर प्लांट है वो यूपी के अंदर है, ये दोनों जस्ट बॉर्डर के पास ही है, वाराणसी के पास आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर हम पूरे विश्व भर में अगर हॉटस्पॉट की बात करें, हॉटस्पॉट क्या होता है, जहां पर बहुत ज्यादा एमिशन होता है, तो सिंगरौली में सबसे ज्यादा एमिशन होता है भारत के अंदर। इसके अलावा पूरे विश्व की अगर आप बात करिए तो रशिया का जो जगह है वहां पर सबसे ज्यादा होता है। टॉप टेन में सिंगरौली ही आता है हमारे देश की तरफ से। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखोगे आगे भी तो यहां पर भारत के कई सारे यहां पर छोटे-छोटे जगह है जहां पर थर्मल पावर स्टेशन है और इसकी वजह से एमिशन काफी होता है। और ये पूरे विश्व का मैप है, यहां पर भी आप देख सकते हो, ये भारत में यहां पर कई जगह, स्पेशली जो पूरा जो डेक्कन प्लेट्यू है, यहां पर जो मिडिल वाला पार्ट है, यहां पर काफी बड़ा हिस्सा है जो कि एमिशन के तौर पर निकलता है। इसके अलावा रशिया मैंने आपको बताई दिया और बाकी भी जगह आप यहां पर देख सकते हो। अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि रीजन क्या है, भारत में इतना ज्यादा एमिशन क्यों होता है, बाकी जगह क्यों नहीं होता है। तो देखिए, ऑल्दो अगर आप देखोगे तो भारत ने 2019-20 में जो रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी है उसको 2/3 ज्यादा बढ़ाया है, न्यू कैपेसिटी हमें एडिशन किया, मतलब कि हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ आगे तो बढ़ रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि जो हमारे पुराने कोल प्लांट्स हैं, थर्मल पावर प्लांट्स हैं, उसके अंदर हमें Flue gas desulphurisation FGD technology इसको कहा जाता है, ये हमें लगाना चाहिए था, ये हमने नहीं लगाया। ये बेसिकली इस तरह का प्रोसेस होता है कि जब भी थर्मल पावर प्लांट से गैस रिलीज किया जाता है तो एक पर्टिकुलर प्रोसेस के थ्रू ये गुजरना चाहिए, इसको कहा जाता है फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो सल्फर का अमाउंट है वो हटा दिया जाता है और जो सल्फर के अलावा जो गैस है वो यहां पर रिलीज कर दी जाती है। लेकिन ज्यादातर हमारे कोल प्लांट्स के अंदर आपको इस तरह की टेक्नोलॉजी देखने को नहीं मिलेगी और यही कारण है कि जिसकी वजह से जो सल्फर का एमिशन है उसमें भारत नंबर वन पर है। इनफैक्ट जो Greenpeace India के क्लाइमेट कैंपेनर हैं उन्होंने यहां पर बताया कि जो रिडक्शन है sulphur dioxide का, जो छह परसेंट का हमने रिडक्शन किया है वो बेसिकली इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी हमने इंक्रीज करने की कोशिश की है और इसका डायरेक्ट इंपैक्ट हमें अपने एयर के क्वालिटी और हेल्थ पर भी देखने को मिलता है, ऐसा उनके द्वारा बताया गया। तो कहीं ना कहीं हमें इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करने की जरूरत है। तो यहाँ पर रिडक्शन तो हुआ है लेकिन स्टिल जो, जो एयर सेफ होना चाहिए हमारे लिए, अभी हम उससे काफ़ी दूर हैं। तो हमें यहाँ पर फर्दर जो ट्रांजिशन है कोल का from coal to renewable energy, उसमें हमें ज़्यादा करना होगा। और सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा जो हमें ट्रांजिशन है वो जस्ट होना चाहिए। जस्ट का मतलब यह है कि जो इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें दोनों चीज़ें बैलेंस करके चलनी है, अचानक से हम पूरे कोल प्लांट्स को बंद नहीं कर सकते। तो यहाँ पर क्या करना चाहिए, इस तरह के जो प्लांट हैं डीसल्फराइजेशन टेक्नोलॉजी वाले, वो हमें इंस्टॉल करने की जरूरत है और इलेक्ट्रिसिटी पुअर लोगों तक भी पहुंचे, ये हमें इंश्योर करने की जरूरत है। इनफैक्ट मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। यहाँ पर अगर आप पूरे देश में देखोगे, पूरे विश्व भर में अगर आप देखोगे तो कौन से चीज की वजह से सल्फर so2 सबसे ज्यादा रिलीज किया जाता है, तो पूरे विश्व में अगर आप देखेंगे तो कोल हो गया नंबर वन पर, उसके बाद ऑयल एंड गैस की जो बर्निंग होती है, स्मेल्टिंग हो गया, बाकी वॉल्केनो वगैरह अगर आपका नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन कोल की वजह से होता है। लेकिन भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो कोल की मात्रा की वजह से जो एमिशन होता है वो सबसे ज्यादा है। आप यहां पर देख सकते हो कि कोल ऑलमोस्ट जो टोटल हिस्सा है उसमें नाइंटी परसेंट से ज्यादा हिस्सा हम कोल के बर्निंग की वजह से लाते हैं। इसके अलावा जो स्मेल्टिंग हो गया, बाकी जो प्रोसेस है उसमें बहुत कम हिस्सा है so2 release करने का। तो आप क्लियरली देख सकते हो जो ब्लू लाइन है ये कोल के बर्निंग की वजह से बता रहा है और ये जो ब्लैक वाला लाइन है ये आपका टोटल एमिशन बता रहा है। दोनों ऑलमोस्ट पैरेलली चल रहे हैं, तो बताता है कि अगर हम कोल को कम कर सकें तो हमारा ओवरऑल एमिशन यहां पर कम हो जाएगा। अब आपके मन में सवाल आ सकता है कि भारत इसको रिड्यूस करने में क्या कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं 2015 में जो हमारी ministry of environment forest and climate change है, उन्होंने यहां पर कुछ एमिशन लिमिट लगाया था so2 के ऊपर। मतलब जो कोल पावर स्टेशन है हमारे देश के अंदर, उसमें so2 का कितना एमिशन होगा sulphur dioxide का, इसके ऊपर एक लिमिट लगा दिया गया था। और ये बेसिकली आप देखोगे स्टार्टिंग में जो डेडलाइन था वो आपका 2017 रखा गया, लेकिन आपको तो पता ही हमारे देश में डेडलाइन का मतलब हुआ कि और पांच दस साल आगे ले लो, और इसी को देखते हुए इसको पांच साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है 2022। लेकिन अभी का अगर आप जो एक्सपीरियंस देखोगे, ऐसा लगता नहीं है कि 2022 तक भी हम पूरी तरह से इसको हटा सकते हैं, क्योंकि यहां पर जो जो एफजीडी की मैंने आपको बात की टेक्नोलॉजी की, वो ज़्यादातर प्लांट्स में आपको अभी भी देखने को नहीं मिलेगा। इसीलिए ऐसा लगता है कि 2022 तक भी ये जो प्लांट्स लगाने हैं अलग-अलग पावर स्टेशंस पर, जो कोल कोल थर्मल पावर स्टेशंस हैं, वो अभी भी शायद पूरा नहीं हो पाएगा। आगे वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड यही है कि यहाँ पर एक हाई टाइम है, क्योंकि ऑलरेडी कई सारे कारणों की वजह से जो एयर का पोल्यूशन है वो बढ़ते जा रहा है। तो गवर्नमेंट को इंश्योर करना चाहिए जो इन्वेस्टमेंट है वो हमारा फॉसल फ्यूल से शिफ्ट होकर कहीं ना कहीं जो सेफर एनर्जी रिसोर्सेज हैं जैसे विंड और सोलर, उसकी तरफ बढ़ना चाहिए। इसके अलावा जो हमारा स्ट्रेंथन है एमिशन स्टैंडर्ड का, जो सरकार इस तरह के रूल्स लेकर आती है, इसको स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है और इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। तो ये पूरा दोस्तों वीडियो था regarding Bharat largest SO2 emitter निकल कर आया है पूरे विश्व भर में। आई होप कि इसमें सभी कुछ आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए एनवायरनमेंट से रिलेटेड ही एक टाइगर रिजर्व का क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर चार नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन-कौन सा जो नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो टाइगर रिजर्व है। क्या आप मुझे बता सकते हो इसके बारे में कमेंट सेक्शन में? इसका राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो आप टेलीग्राम से इसका राइट आंसर ले सकते हो, वहां पर मैं एक्सप्लेनेशन वगैरह आपका डालता रहता हूं। बाकी मैं इंस्टाग्राम के स्टोरीज के फॉर्म में यहाँ पर कई सारे क्विजेज डालता हूँ, आप एमसीक्यूज यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.